Agriculture से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाकर रखें हर अपडेट पर नजर।
Advance the agriculture YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। मूंगफली के प्रमुख रोगों में पीलिया रोग भी अति महत्वपूर्ण रोग है। यह रोग मुख्यतः फेरस या लोहा तत्व की कमी भूमि में पाए जाने के कारण होता है। इस तत्व को आयरन भी कहा जाता है। यह रोग मुख्यतः हल्की व कंकरीली भूमि में अधिक होता है। इस रोग के लक्षण की बात करें तो सबसे पहले पत्तियां पीले होने लगती है और समय पर इसका प्रबंधन नहीं किया जाए तो धीरे धीरे ये पीली पत्तियां सफेद होने लगती है और अंत में ऊपर की सारी पत्तियां सफेद कागज के समान हो जाती है। इसकी रोकथाम हेतु जिन खेतों में मूंगफली में पीलिया रोग अधिक लगता है वहां तीन साल में एक बार बुआई से पूर्व ढाई सौ किलोग्राम जिप्सम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से डालें। खड़ी फसल में पीलिया रोग की रोकथाम के लिए बुआई के चालीस से पचपन दिन पर या जब लक्षण दिखाई दे तब फेरस सल्फेट या हरा कसीस का पॉइंट फाइव प्रतिशत यानी पांच एम एल प्रति लीटर पानी के साथ साथ कुछ बूंदें नींबू के रस की भी मिलाकर छिड़काव करें। यदि फेरस सल्फेट उपलब्ध नहीं है तो आप खड़ी फसल में गंधक के तेजाब के जीरो पॉइंट वन प्रतिशत यानी एक एम एल प्रति लीटर पानी का घोल फसल में फूल आने से पहले एक बार तथा पूरे फूल आ जाने के बाद दूसरी बार छिड़काव करके भी इस पीलिया रोग का नियंत्रण किया जा सकता है। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और मन में कोई डाउट या कोई सवाल हो तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक ही बार सब्सक्राइब करें और निरंतर जुड़े रहें इस प्रकार की उपयोगी जानकारी के साथ। धन्यवाद।